दोस्तों इसान किसन के सब्दों में कहें तो 10 दिसंबर का दिन उनके लिए वह खास पल है जिसे वह जिन्दगी भर नहीं भूल पाएंगे वह दिन जिसे बया करने के लिए उनके पास सब्द नहीं है एक ऐसी पारी जो हमेशा उनके दिलों में याद बनकर रह जाएगी और हो भी क्यों ना पारी ही ऐसी थी जी हाँ दोस्तों 24 साल की इसान का या केवल दसवा बंडे मैच था लेकिन कहते हैं ना कि पूत के पाउं पालने में ही दिखने लगते हैं यूँ तो उन्होंने इस पारी से कई बड़े रिकॉर्ड धारा साई कर दिये लेकिन दोस्तों आईए नजर डालते हैं इसान द्वारा दसवे मैच में बनाए गए दस खास रिकॉर्ड पर जिसे ना तो इसान भूल पाएंगे और ना ही क्रिकेट फैंस भूल पाएंगे दोस्तों इसान किसन ने अपने पहले सतक को दोरे सतक में बदल कर इतिहास रच दिया इससे पहले ये कारणामा किसी भी बल्ले बाज ने नहीं किया था घर से बाहर दोरा सतक लगाने वाले पहले भारती बल्ले बाज हैं इससे पहले रोहिस सर्मा सचिन तेंदुलकर और विरेंदर सहवाग ने भी भारत में ही दोरा सतक लगाया था दोस्तों बांगलादेश की धर्ती पर दोहरा सतक लगाने वाले पहले बल्ले बाज हैं इससे पहले बांगलादेश के खिलाफ मीरपूर में 2011 में आस्ट्रेलिया के बल्ले बाज सेन वाटसन ने 185 रन की नाबाद पारी खेली थी दोस्तों इसान सबसे तेज दोहरा सतक लगाने वाले बल्ले बाज बने उन्होंने 126 गेट पर 24 चौके और 10 छक्के की मदद से यह रन बनाए उन्होंने क्रिस गेल को पीछे छोड़ा जिनोंने 138 गेट पर दोहरा सतक लगाया था दोस्तों इसान सबसे तेज 150 रन बनाने वाले बल्ले बाज भी बन गए हैं उन्होंने केवल 103 गेट पर 150 रन पूरे किये जबकि इससे पहले विरेंदर सहवाक के नाम यह रिकॉर्ड था उन्होंने 112 गेट पर 150 रन बनाये थे दोस्तों इसान किसन 12 सतक लगाने वाले बाएं हाथ के पहले बल्ले बाज हैं इससे पहले यह करनाम केवल दाएं हाथ के भारती बल्ले बाज के नाम था दोस्तों 200 से ज्यादा की साजेदारी में इसान किसन ने सरवाधिक रन का योगदान दिया इतना ही नहीं इसान सरवाधिक स्ट्राइक रेट से दोहरा सतक लगाने वाले बल्ले बाज बने उन्होंने 160 के स्ट्राइक रेट से या रन बनाए जो बाकी बल्ले बाजों से बहतर है दोस्तों इसान वर्ड क्रिकेट के तीसरे बाएं हाथ के बल्ले बाज बने जिन्होंने वंडे में दोहरा सतक लगाया है इससे पहले पाकिस्तान के फकर जमा और विस्ट इंडीज के क्रिस गेल ने यहाँ काम किया था तो दोस्तों ये थे 24 साल के इसान के अपने 10वे मैच में 10 बड़े रिकॉर्ड इस पारी के दम पर उन्होंने वंडे क्रिकेट में अपनी दावेदारी भी मजबूत कर ली है दोस्तों ऐसे ही क्रिकेट से रिलेटेड सभी अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजे और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना